राहुल गांधी के खिलाफ की गई कारवाही के विरोध में कॉंग्रेज अब अपना अंदोलन और तेज करने जा रही है। पूरे प्रदेश में महात्मा गांधी के 1942 में भारत छोड़ो अंदोलन की तर्च पर करो या मरो के नारे के साथ मैदान में उतरेगी। राजिव भवन में मंगलवार को प्रदेश प्रभारी कुमारी सेलजा ने प्रदेश कारेकारेणी विधाय को जिला अध्यक्षों और मोर्चा प्रकोष्ट के अध्यक्षों की महतवपूर्ण बैठक ली। बैठक में राहुल गांधी के मुद्दों को लेकर जंता के बीच जाने की रणनीती तयार की गई शैलजा ने कहा कि यह राहुल गांधी की लड़ाई नहीं हम सब की लड़ाई हैं हम कॉंग्रेस कारकरता राहुल गांधी के साथ खड़े हैं इस दौरान मोदी सरकार के खिलाफ निंदा प्रस्ताव भी पारित किया गया साथ ही केंद्र सरक पार की लोकतंत्र विरोधी रवये के खिलाफ संघर्ष का संकल्प भी लिया गया सभी लोगों ने अपने सुझाव दिये बहुत अच्छे सुझाव आए हैं एक देखने वाली बात ये है कि सभी लोग हमारे कॉंग्रेस पार्टी के चाहे वो गभायकर हैं चाहे पतादिकारी हैं सभी लोग बहुत उतेजित हैं कि भारतिय जन्ता पार्टी में जो ये साज़िश रची है और उनकी हर हरकत से प्रूव होती है ये बात अलग है कि हम म्याए तालिका का आदर करते हैं और हमें इस देश के कानून पर विश्रास है कानूनी लड़ाई हम कानूनी हिसाब से लड़ेगा लेकिन आज सारा देश सारी दुनिया देख रही है कि इस बात पर कैसे राजनीती खेली जा रही है कहीं OBC का नाम ले आते हैं बीच में इसमें OBC कहां आ गए कहां इसमें जाती आ गई भारतिय जन्ता पार्टी के ये पुराने हकंडे हैं कि धर्म के नाम पर या जाती के नाम पर हर मुद्दे को ले जाएं और समाज को पाटे हम ऐसी बात को बिलकुल ना कारते हैं कि ना कांग्रेस पाटी की ना हमारे मेटा यह कभी मंचा ना है ना होगी यह मंचा केवल भारतिय जन्ता पाटी की और इनके नेताओं की चाथपाप की राजनीति हमें इसको पूरी नाकारेंगे आपने देखा इसमें डिफेंसिव होने का हमारा कोई ना मतलब है ना हम दिखेंसिव होंगे यह एक ऐसा मुद्धा है जो इन्हों से हमारे यहां कहते हैं जो चता होता है मदूमुत्यों का इसमें हाथ लगा ते मोटेशल में समाज की हिए हमारे समाज के साथ है। हमारे देश के साथ है। अघिये हर प्रणाली की दज्जियं ऊड़ा रहे हैं। चाहे हमारे संसदिय प्रणाली, चाहे हमारी कानूनी व्यवस्ता हो, आप खुद देखते हैं, इनके न्याय मंत्री या बड़े-बड़े मंत्री, कैसे न्याय पालिका को टागेट करते हैं और उनके बारे में कैसा बोलते हैं, हमारा एक परिवार, ये गांधी मेहरी परिवा प्यातरा की, आर्दिये जंता पार्टी की, इनकी विचार धारा की नीव हिल गई, इसके अलावा, जो राहुल गांधी जी ने संसद में मुड़े उठाए, आज उससे ये पीछे हट रहेगी, उसको ढखने का प्रयास है, इन सब बातों को सारा तेश देख रहा है, कॉंग के बीच में लेकर जाएगी, संसद में आपने देखा, विपक्ष के पार्टियां साथ आ रही है, क्योंकि ये मुद्दा ऐसा है, क्योंकि बने एक पार्टी का ने हो, हमारे लोक तंत्र के उपर हमला, इस लोक तंत्र को बचाने के लिए, हम संसद से जमीन तक हर तरे की करेंगे, हर बूत पर जाएंगे, हर ब्लॉक में जाएंगे, हर जिले में जाएंगे, हर स्तर पर हमने ये लड़ाई और सच्चाई, क्योंकि सच्चाई की हमेशा जीत होती है, ये अकेले राहुल गांधी का मुद्दा नहीं है, ये पूरे देश का मुद्दा है, लोक तंत पार्टी के कारिय करता हैं, चाहे हमारे निरौचित लोग हैं, सबीडी समीन तक इन मुद्धों को लेकर जाएंगे। अलग-लग तरह से आपको समय समय पर हम बता देंगे की। चाहे हमारे प्रप्रोश्ट हैं, चाहे हमारे डिपार्टमेंट्स, सभी यूद्ध कॉंग्रेस, NSUI, कॉंग्रेस, सभी लोग इन मुद्धों को लोगों तक लेकर जाएगे बारतिय जंता पार्टी ने आज के दिन देश में और इसके गवाँ आप सब हैं मीडिया गवाँ है, आज के दिन पूरे देश में एक अधोशित एमर्जेंसी लागू की हुई है भारतिय जंता पार्टी कॉंग्रेस पार्टी, हम गांधी के अनुयाई हैं, महात्मा गांधी के अनुयाई हैं, हम शांती पूरवक्त अपना विर्रोथ प्रदर्शित करते लिए अगर ऐसी बात हो, तो मानिय प्रदान मंतरी जी को संसद में राहुल गांधी जी के एक-एक सवाल का जवाब देना चाहिए था, ना कि राहुल गांधी जी और हमारे अध्यक्ष ने जो भी कहा संसद में, ना कि उन्हें एक्सपंज करते, एक-एक बात का जवाब उन्हें देना चाहिए था, अगर उन्होंने कुछ गलत किया नहीं, अगर ऐसी बात नहीं, जो राहुल जी ने उठाई हैं बात, तो क्यों नहीं सामने आते और बताते की असलियत क्या है, क्यों नहीं कोई हैं क्योंने इंस्टिक्यूट की, क्या हुआ कि सुप्रीम कोट को करना प्रजातांत्रिक विवस्था कहां रह जाती है, तो प्रमुक बात है कि देश में वो प्रजातांत्रिक विवस्था रहे, जिसमें जन्मत का प्रभाव कम से कम पांथ साल तक बरकरा रहे, अगर उसी को शॉर्ट सर्किट करके और चुने हुए लोगों के द्वारा चुने हुए प्रतिनिदियों को इस तरह से हटाने की बात चलेगी, तो चुनाओ सेकिंड प्राइरिटी है, पहली प्राइरिटी है देश देश का संवेधान और देश की प्रजातांत्रिक विवस्था